Hello friends, very good evening. प्यारे दोस्तों, आप सभी कैसे हैं? एक बार फटाफट से कमेंट करके बताएं और उम्मीद करते हैं कि आप स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे, बेहतर तरीके से अपने प्रिपरेशन को आगे की तरफ बढ़ा रहे होंगे, है ना। तो जैसा आप सभी को पता है कि हम लोग पिछले काफ़ी दिनों से बेहतर तरीके से सीजीएल, झारखंड सीजीएल की प्रिपरेशन में लगे हुए हैं और हर एक प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को सॉल्व करने की पूरी कोशिश में लगे हैं। झारखंड सीजीएल के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन कंप्लीट कर लिया, सीजीएल के क्वेश्चन पेपर आपके चल रहे हैं। इसे कंप्लीट करने के बाद बिहार सीजीएल, जितने भी स्टेट की सीजीएल हैं उनको भी हम लोग प्रॉपर तरीके से कंप्लीट करेंगे ताकि एक भी क्वेश्चन ऐसा ना हो जो आपको सॉल्व करने में प्रॉब्लम हो, ठीक है। चलिए, आप सभी के लिए इंपॉर्टेंट लाइन लिखी गई है कि परिश्रम सौभाग्य की जननी है। जी बिल्कुल, परिश्रम करिए और उसी परिश्रम के माध्यम से आपका सौभाग्य बनता है किसी अच्छे कार्य का, इस चीज़ को ध्यान रखिएगा। अगर अड्डा 247 का ऐप आपने डाउनलोड नहीं किया है तो ऐप को डाउनलोड करें, जिसमें तमाम प्रकार की फैसिलिटी जैसे premium study material, current affairs, job alert, daily quiz, इसके अलावा अन्य बहुत सारी सुविधाओं का फायदा आप उठा सकते हैं। साथ ही साथ प्यारे दोस्त, अगर आपने बिहार अड्डा 247 चैनल को, सॉरी, jharkhand adda247 channel को सब्सक्राइब अगर नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन प्रेस करें, जिससे हर एक इंपॉर्टेंट क्लास की नोटिफिकेशन आपको मिलती है और आपसे कोई भी क्लास मिस नहीं होने पाती है। इस चीज़ को ध्यान रखिएगा, ठीक है। चलिए तो बढ़ते हैं सीधे क्वेश्चन नंबर फर्स्ट की तरफ। पहला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे है, इसका आंसर जरा फटाफट से बताइए क्या होगा, गौर से देखिए, ट्राई करिए इसका आंसर क्या होगा। रोशनी जी बिल्कुल वेरी गुड इवनिंग। लिखा गया है यहां पर कि चार अक्षर समूह में दिए गए हैं, जिनमें से तीन किसी तरीके से समान हैं और उसमें से एक ऐसा है जो डिफरेंट है, अलग है। जो डिफरेंट है, जो अलग है, उसको फाइंड करना है किस प्रकार से वो डिफरेंट है, ठीक है। चलिए क्या होगा इसका आंसर, है ना। आइए देखिए यहाँ पे सबसे पहले अगर हम बात करें तो ऐसे क्वेश्चंस में जब लेटर क्लासिफिकेशन का क्वेश्चन मिलता है, लेटर के समूह होते हैं और उसमें से एक डिफरेंट फाइंड करना होता है, तो हम उसके बीच का डिफरेंस देखते हैं। तो एस की वैल्यू 19 होती है, क्यू की वैल्यू 17 होती है, ओ की वैल्यू 15 होती है। कितने का डिफरेंस है? माइनस टू का डिफरेंस यहाँ दिख रहा है और यहाँ पर कितने का डिफरेंस है? माइनस टू का डिफरेंस दिख रहा है, ठीक है। उसी तरीके से वाई ट्वेंटी फाइव हो जाएगा, डब्ल्यू ट्वेंटी थ्री हो जाएगा और you twenty one हो जाएगा। पच्चीस तेईस के बीच में माइनस दो, तेईस और इक्कीस के बीच में भी माइनस दो का रिलेशन दिख रहा है। एम थर्टीन हो जाएगा, के इलेवन हो जाएगा, I nine हो जाएगा। तेरह में से अगर माइनस दो करेंगे कि ग्यारह, ग्यारह में से माइनस दो करेंगे तो नौ हो जाएगा। यहाँ पर जी सेवन है, ई फाइव है, डी फोर है, सात में से माइनस दो करेंगे पाँच और पाँच में से माइनस एक करेंगे तो क्या होगा चार। हर जगह माइनस टू का कॉन्सेप्ट चल रहा था, जबकि यहाँ पर आप देख पा रहे हैं माइनस वन का ही केवल डिफरेंस है और इस वजह से आपका चौथा ऑप्शन बिल्कुल क्या हो जाएगा, डिफरेंट। जिस किसी का भी आंसर फोर आया है, डी आया है, उसका आंसर बिल्कुल क्या है, सही है। जयंत माहिल जी बहुत बढ़िया, गुड, बिल्कुल very good evening. Neha ji बिल्कुल वेरी गुड इवनिंग। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर जरा फटाफट से बताइए, इसका आंसर क्या होगा, गौर से देखिए। क्वेश्चन क्या रहा है यहाँ पर कि जो ये क्वेश्चन डायग्राम है, यहाँ पर क्वेश्चन आकृति जो है, इन चारों ऑप्शन ए बी सी और डी में से कौन से ऑप्शन में छुपा हुआ है, हिडन है, ये आपसे पूछा गया। फटाफट से इसका आंसर जरा बताइए क्या होगा। क्वेश्चन आकृति जो ये है, इन चारों आकृतियों में से कौन से आकृति में है।
जल्दी करिए। तो सबसे पहले अब हम क्या करेंगे दोस्त, यहाँ पे ये देखेंगे कि आखिरकार कौन सी इसमें लाइनिंग बनी हुई है, ठीक है। तो गौर से देखिए, यहाँ पर एक लाइनिंग स्ट्रेट गई है, यहाँ पे ऐसे तिरछी लाइनिंग है, फिर यहाँ पर एक ऐसे तरी, इस तरीके की लाइनिंग बनी है। तो यहाँ पर ये वाली लाइनिंग आपको कंप्लीट होती हुई नजर तो आ रही है, लेकिन ये वाली बीच की लाइनिंग यहाँ पर इसमें नहीं दिख रही है, मतलब ए आपका क्या हो गया, गलत हो गया। बी ऑप्शन की बात करें तो बी में भी ये लाइनिंग दिख रही है, लेकिन ये तिरछी जो लाइन यहाँ पर बनी हुई है वो भी नहीं दिख रही है, तो बी अभी आपका क्या हो गया, गलत हो गया। सी वाले ऑप्शन में यहाँ पर ये लाइनिंग दिख रही है और तिरछी लाइनिंग भी दिख रही है, मतलब सी ऑप्शन आपका क्या होगा, सही होगा। और चौथे वाले में अगर हम बात करें तो यहाँ पर भी लाइनिंग नहीं है, तो डी आपका गलत हो गया। जिस किसी का भी आंसर सी ऑप्शन आया है उसका आंसर बिल्कुल क्या है, सही है, ठीक है, बहुत बढ़िया, गुड। नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर जरा फटाफट से बताइए क्या बोला गया है। कोडिंग डिकोडिंग का क्वेश्चन है और थोड़े से डिफरेंट टाइप का क्वेश्चन है, ये जरूर देखें। सर JSSC CGL का लिए रीजनिंग का पेड क्लास है क्या? हाँ बिल्कुल, पेड क्लास बहुत जल्द आपकी स्टार्ट होने वाली है, ठीक है। तो जिसमें आपके आ, सभी विषयों की क्लासेज मिलेंगी और मेरे ख्याल से 25 तारीख तक आपके सभी विषयों की पेड क्लास भी मिल जाएंगी इसी महीने के, ठीक है, इसी महीने के 25 तारीख तक। तब तक आप यूट्यूब पे बेहतर तरीके से प्रैक्टिस करते हैं, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को प्रैक्टिस कर सकते हैं, ठीक है, बिल्कुल। चलिए यहाँ पर इसका आंसर जरा बताइए क्या होगा। लिखा गया कि निश्चित कोड भाषा में F double E L A T H O M E को फोर टू फोर लिखा गया है, C H E A C K the और L A U N D R Y को किसी कोड में फाइव थ्री सेवन लिखा जाता है। अब सबसे बड़ी समस्या यहाँ है कि कोडिंग एक होता है जिसमें तीन से चार या पांच लेटर होते हैं, उनको कोड करके नंबर में चेंज किया गया होता है, तो उसमें हम खोजते हैं कि लेटर की प्लेस वैल्यू या लेटर का अपोजिट या सीक्वेंस खोजने की कोशिश करते हैं। जब सेंटेंस कोड किए गए होते हैं या कोई वर्ड कोड किया गया होता है नंबर में, तो जरा गौर से देखिए यहाँ पर फोर टू फोर कैसे पॉसिबल हो सकता है, जबकि एक वर्ड किसी दूसरे सेंटेंस में कॉमन भी नहीं है। तो ऐसे कंडीशन में जरा गौर से देखिए, इसमें चार लेटर है, इस वजह से हम कह सकते हैं कि चार लिखा गया, इसमें दो लेटर है इस वजह से यहाँ दो लिखा गया, और इसमें चार लेटर है इसलिए चार लिखा गया। वही प्रोसेस यहाँ पे देखिए, पांच लेटर में पांच लिखा गया है, तीन लेटर में तीन लिखा गया है, और यहाँ पर दो दो चार दो छः एक सात लेटर में सात लिखा गया। इससे ये क्लियर होता है कि जितने एक वर्ड में लेटर्स की संख्या है उसी को क्या कर दिया गया है, नंबरिंग कर दिया गया है, ठीक है। तो अब जरा बताइए यहाँ पर पूछा किसके बारे में गया, the kite is flying के बारे में लिखा गया है ना, the kite is flying, तो द में तीन लेटर है तो तीन हो जाएगा, है ना। काइट में चार लेटर है तो चार हो जाएगा, इज में दो लेटर है तो दो, और फ्लाइंग में दो दो चार दो छह लेटर है तो छह। Three four two six, three four two six कौन से ऑप्शन में है, तो आपको होगे sir four will be the right answer. जिस किसी का भी आंसर फोर आया है, ऑप्शन डी आया है, उसका आंसर बिल्कुल क्या है, सही है। क्लियर है भाई, बहुत बढ़िया, गुड।
अगला क्वेश्चन क्या बोला गया जरा गौर से देखिए। यहाँ पर बोला गया उस आकृति का चयन करें जो निम्नलिखित आकृति श्रृंखला में प्रश्नवाचक चिन्ह के स्थान पर आएगा। मतलब इस आकृति के बिहाफ पे अगली कौन सी आकृति यहाँ देखने को मिलेगी, आपसे पूछा गया है। तो गौर से देखिए, पहले यहाँ पे एक रेक्टेंगल है, उसके दो पार्टी तीन पार्टीशन किए गए हैं और उसके अंदर एक ट्रायंगल बना हुआ है, देन यहाँ पे एक स्क्वायर है। तो पहले इसके बीच में हमें क्रम फाइंड करना हो कि किस प्रकार से एक दूसरे से रिलेटेड है, ठीक है। तो जरा गौर से देखिए, इनके रिलेशन की अगर हम बात करें यहाँ पे, तो ट्रायंगल जो था सबसे ऊपर वाले पोर्शन में था और इस वाले पोर्शन में सबसे नीचे की तरफ आ गया, मतलब ऐसे, और जो ब्लैक था वो व्हाइट में कन्वर्ट हो गया। इसमें तीन ही बॉक्स दिख रहे हैं, तो ये क्या करेगा, मूव करेगा क्लॉकवाइज डायरेक्शन में। तो इसकी जो पोजीशन होगी वो क्या हो जाएगी, यहाँ पर ट्रायंगल की पोजीशन बन जाएगी, एक बॉक्स ऊपर की तरफ शिफ्ट करेगा तो। और उसके बाद जो ये ब्लैक है वो इस यहाँ पर जो स्क्वायर होगा वो आपका व्हाइट स्क्वायर दिखेगा। तो आपका पहला मैच कर रहा है, आप कहोगे नहीं सर पहले में आपका व्हाइट नहीं है ब्लैक है, दूसरे में बीच में बना रखा है तो आपका बी भी मैच नहीं करेगा, तीसरा बिल्कुल क्या हो जाएगा आपका मैच कर रहा है, और चौथा आपका क्या हो जाएगा दोस्त गलत हो जाएगा। तो जिस किसी का भी आंसर यहां पर सी आया है, थर्ड आया है, उसका आंसर बिल्कुल क्या है सही है, ठीक है। चलिए यहां पर बोला गया है कि इन लेटर्स के क्रम के बिहाफ पे यहां पर कौन से लेटर का समूह देखने को मिलेगा। लेटर सीरीज का क्वेश्चन है, पहले इनके बीच हम क्रम देखेंगे, क्रम के ही बिहाफ पे फाइंड कर सकते हैं कि एक्चुअल में यहां पर कौन से लेटर का समूह आएगा। जल्दी बताइए। स्मिता कुमारी जी बहुत बढ़िया, फटाफट से आंसर बताइए। अगले जयंत जी, रोशनी, नेहा, सब लोग आंसर बेहतर तरीके से कर रहे हैं। बस कोशिश ये करना है कि सबसे पहले आंसर मेरा है, आपस में कंपटीशन होना चाहिए, आपस में प्रतिस्पर्धा होना चाहिए कि मेरा आंसर सबसे पहले आए, ठीक है। चलिए अब यहां पर क्या हुआ है जरा गौर से देखिए। तो सबसे पहले अगर देखें एम थर्टीन होता है, के इलेवन होता है, माइनस टू का रिलेशन है। यहां पर के इलेवन माइनस टू करेंगे I nine हो जाएगा, और इसके बाद अगर माइनस टू करेंगे तो नौ में से दो माइनस करने पर जी होना चाहिए, और जी सब में दिख रहा है, इवन साथ ही साथ ई भी सब में दिख रहा है, तो आगे अगले लेटर को चेक करने की कोई आवश्यकता ही नहीं है। सीधा तीसरे लेटर को चेक करते हैं। टी ट्वेंटी एस नाइनटीन में माइनस वन का relation, S nineteen R eighteen में माइनस वन का रिलेशन, और इसके बाद भी आगे आपका माइनस वन होगा, अठारह में से एक माइनस करेंगे तो क्या हो जाएगा, सत्रह हो जाएगा। तो क्यू सेवेंटीन कहाँ दिख रहा है, तो आप कहोगे सर ये तो गलत हो गया, लेकिन इन तीनों में आपका क्यू सेवेंटीन दिख रहा है। अब लास्ट लेटर से कहानी क्लियर होगी, है ना। एन फोर्टीन पी सिक्सटीन में चौदह दो जोड़ेंगे तो क्या हो जाएगा सोलह। पी सिक्सटीन आर एटीन की बात करें तो प्लस टू का कॉन्सेप्ट है, इसके आगे भी प्लस टू करेंगे तो अगला लेटर हो जाएगा, तो अठारह दो बीस होना चाहिए। यू नहीं होगा, एस नहीं होगा, टी ट्वेंटी होता है, यानी कि second will be the right answer. जिस किसी का भी आंसर ऑप्शन बी आया है उसका आंसर बिल्कुल क्या है सही है। डी नहीं होगा, डी कैसे बता रहे हैं, है ना। सेकेंड ऑप्शन बी जिसका भी आया है उसका आंसर बिल्कुल क्या हो जाएगा, सही होगा। देखिए इतने आसान क्वेश्चंस को आप गलत करेंगे तो काम कैसे चलेगा बताइए।
अगला क्वेश्चन बोला गया यहाँ पर संख्याओं में के विषम समूह का चयन करें। मतलब यहाँ पर चार संख्याओं के साथ आपस में कुछ रिलेशन दे रखा है और उसमें आपको फाइंड करना है कि कौन सा रिलेशन इनमें से अलग है। मतलब तीन एक जैसे होने चाहिए और एक उसमें से क्या होना चाहिए, आपका डिफरेंट होना चाहिए। तो एक डिफरेंट कौन सा है ये आपसे पूछा गया। जल्दी करिए। आइए देखिए यहाँ पे अगर हम बात करें यहाँ पे तो पहला जो दिख रहा है 405 और 400 के बीच का डिफरेंस कितना है, माइनस का 5, और 400 और चार तीन सौ पंचानवे के बीच का भी डिफरेंस माइनस का 5 दिख रहा है, ठीक है। 700 और 690 के बीच का डिफरेंस माइनस का 10 और यहाँ पर इसके बीच का डिफरेंस कितना है तो 90 में से अगर माइनस करेंगे तो पिचासी लाने के लिए माइनस का 5 करना पड़ेगा। यहाँ पर देखिए 50 में से माइनस पाँच करेंगे तो 45 होगा और 45 में से माइनस पाँच करेंगे तो 40 होगा। 20 में से माइनस पाँच करेंगे तो 15 और 15 में से माइनस पाँच करेंगे तो 10। अब एक चीज आपको दिख रहा है कि इन सभी में पहला, तीसरा और चौथा में माइनस फाइव माइनस फाइव का रिलेशन दिख रहा है, जबकि सेकेंड एक ऑप्शन ऐसा है जिसके बीच में यहाँ पर माइनस टेन का डिफरेंस दिख रहा था और इसलिए आपका सेकेंड बिल्कुल क्या हो जाएगा, डिफरेंट हो जाएगा। जिस किसी का भी आंसर यहाँ पर बी आया है उसका आंसर बिल्कुल क्या है, सही है। ठीक है भाई, बहुत बढ़िया, गुड। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगले क्वेश्चन का आंसर जरा फटाफट से बताइए क्या होगा। लिखा गया एक श्रृंखला दी गई है जिसमें एक पद लुप्त है, दी गई विकल्पों में से वह सही विकल्प चुने जो श्रृंखला को पूरा करता है। मतलब इनके क्रम के बिहाफ पे इसके बाद कौन सा लेटर का समूह आएगा आपसे ये पूछा गया है। तो पहले क्या करेंगे, इसके बीच में हम क्रम फाइंड करेंगे, क्या क्रम चल रहा है पहले ये देखेंगे और उसी क्रम के बिहाफ पे अगले लेटर का समूह बता सकते हैं। फास्ट करने का आंसर कोशिश करें। बहुत बढ़िया, गुड। नेहा, रोशनी, लगातार ये दो लोग हर रोज क्वेश्चन का आंसर देते रहते हैं, है ना। और देखिए गलत हो सही हो इसके फर्क नहीं, परवाह नहीं करना है। बिना इस चीज की चिंता किए बगैर आप आंसर अगर दे रहे हैं तो फिर आप समझ लीजिए कि आप बहुत तेजी से ग्रो कर रहे हैं, ठीक है। चलिए, गलत तो होगा ही, गलत होगा तो भी तो सीखेंगे, है ना। यहां पर देखिए एल ट्वेल्व पी सिक्सटीन, बारह से सोलह कैसे आएगा, प्लस चार हो गया। सोलह से बीस कैसे होगा, तो यहां भी प्लस चार हो गया। बीस से प्लस चार करेंगे तो चौबीस एक्स ट्वेंटी फोर हो जाएगा। तो इसके आगे भी प्लस करेंगे तो x twenty four plus four करेंगे तो चौबीस चार अट्ठाईस, अट्ठाईस लेटर नहीं होता है, छब्बीस ही होता है, तो उसमें से माइनस करेंगे तो दो होगा और दो किसकी वैल्यू होती है, बी की। और बी पहला लेटर केवल एक ही ऑप्शन में दिख रहा है, तो बस कहानी क्लियर हो गई इतने से कि चौथा ऑप्शन आपका बिल्कुल क्या हो जाएगा सही, D will be the right answer, है ना। अस्मिता जी बहुत बढ़िया, गुड।
लेकिन इसका आंसर जो होगा वो क्या होगा, फोर होगा, है ना। चलिए अगले क्वेश्चन का आंसर जरा फटाफट से बताइए क्या होगा। बोला गया है यहां पर इन लेटर्स का, लेटर्स और नंबर्स का जो क्रम है इसका आपको मिरर इमेज फाइंड करना है। यहां पर मिरर की पोजीशन दे रखी है और इसके बिहाफ पे इसका मिरर इमेज फाइंड करना है। तो मिरर इमेज में आपको ऑलरेडी पता है कि जो राइट वाला पोर्शन होता है वो लेफ्ट की तरफ जाता है और लेफ्ट वाला पोर्शन जो होता है वो कहाँ जाता है, राइट की तरफ जाता है। तो अब उसके आधार पर अगर हम देखें तो ए का जो इमेज होगा वो जस्ट यहीं पे बन जाएगा, लेकिन यहाँ पर एस का जो इमेज होगा वो सबसे राइट साइड में उधर की तरफ जाएगा। इसको ध्यान रखिएगा, ठीक है। आइए देखिए यहाँ पे ए का जो इमेज है वो ऐसे बन जाएगा यहाँ पे। अब देखिए जरा गौर से, ए यहाँ पर है तो आपको हो गया हाँ ये भी मैच कर रहा है, ये भी मैच कर रहा है, ये भी मैच कर रहा है, ये आपका क्या हो गया, गलत हो गया। अब यहाँ पर क्या है, क्यू जो रिलेशन बन रहा है वो आपका पी की तरीके से दिखना चाहिए, तो पी की तरीके से यह दिख रहा है, लेकिन ये डी बना रखा है तो ये गलत हो गया। ये भी आपका पी की तरीके से दिख रहा था, ये भी आपका डी बना रखा है तो ये भी आपका गलत हो गया। बस इतने से कहानी क्लियर हो गई कि बी गलत है, सी गलत है, डी गलत है, तीनों गलत है, तो आपका आंसर जो होगा वो ए बिल्कुल क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। केवल गलत फाइंड करते हैं और हमको क्या मिल जाता है, सही मिल जाता है। क्यों? क्योंकि इसका राइट वाला पोर्शन कहाँ जाएगा, लेफ्ट में, और लेफ्ट वाला पोर्शन जो था वो कहाँ जाता है, आपका राइट में जाता है। इस चीज को ध्यान रखिए, ठीक है भाई। चलिए इसका आंसर जरा फटाफट से बताइए। बोला गया कि यदि अंग्रेजी वर्ड, ये इंग्लिश वर्ड्स को अगर वर्णमाला क्रम के हिसाब से अरेंज किया जाए, व्यवस्थित किया जाए, तो ऐसा करने पर कौन सा क्रम बनेगा। चार ऑप्शंस दिए गए हैं, एक दो तीन चार, इनमें से कौन सा ऑप्शन बनेगा अगर इसको अंग्रेजी वर्णमाला क्रम के अकॉर्डिंग अरेंज किया जाए तो। फटाफट से बताइए इसका आंसर क्या होगा। सबसे पहले देखते हैं कि क्या इस वर्ड्स में कुछ कॉमन लेटर्स हैं। कॉमन जो लेटर्स होंगे उनसे हमें पता नहीं चल सकता कि कौन सा वर्ड पहले होगा और कौन सा बाद में होगा। देखिए यहाँ पर के की अगर हम बात करें तो के सभी में क्या है, कॉमन है। देन उसके बाद आई की बात करें तो आई भी सब में क्या दिख रहा है, कॉमन दिख रहा है। एन की बात करें तो एन भी सभी में क्या दिख रहा है, कॉमन दिख रहा है। अब उसके बाद देखिए जी हम इसमें दिख रहा है, यहां भी जी है और यहां पर एस है। तो एक चीज तो क्लियर है कि जी जो होगा वो सबसे पहले आएगा और एस बाद में होगा अल्फाबेट क्रम में। लेकिन जी के चार वर्ड्स हैं, तो जी के जब चार वर्ड्स कॉमन है तो इनमें पता करना मुश्किल है कि कौन पहले आएगा। तो फिर उसके बाद का लेटर देखेंगे, एल की वैल्यू बारह होती है, डी की वैल्यू फोर होती है, यहाँ पे एल की वैल्यू बारह होती है और यहाँ एस की वैल्यू नाइनटीन होती है। अब आप बताओ कि बारह चार बारह और उन्नीस में से पहले क्या आएगा, तो आप कहोगे सर चार पहले आएगा। ये कौन से नंबर का वर्ड है, तीसरा। तो तीसरा वर्ड सबसे पहले होना चाहिए, पहला ऑप्शन और तीसरा ऑप्शन तो गलत हो गया। तीसरा वर्ड इसमें कॉमन चल रहा है पहले और उसके बाद जस्ट क्या होना चाहिए, पहला होना चाहिए। तो देखिए तीसरे के जस्ट बाद पहला तो इसने क्लियर कर दिया। अब उसके बाद बताइए पहले उन्नीस होगा या पहले बारह होगा, तो आप कहोगे सर उसके बाद पांच नंबर होना चाहिए, है ना। तो सबसे पहले आपका तीन नंबर आया था, फिर एक नंबर, ये ऑप्शन से ही पता चल गया कि तीन के बाद एक होना चाहिए। अब इसमें अब देखना यह है कि दो पहले होगा या पांच, तो बारह इसकी वैल्यू थी एल की और एस की नाइनटीन थी, तो पहले बारह होगा फिर उन्नीस होगा, मतलब पहले पांच होगा फिर दो होगा, तो पांच और दो कर दिया और लास्ट में जो यहाँ एस से स्टार्ट था उसको कर देंगे चार। तीन एक पांच दो चार कौन से ऑप्शन में है, तो आपको हो गया sir four will be the right answer. जिस किसी का भी आंसर यहां पर डी आया है उसका आंसर बिल्कुल क्या है, सही है। ठीक है भाई, बहुत बढ़िया, गुड। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, इसका आंसर जरा फटाफट से बताइए क्या होगा, गौर से देखिए। लिखा गया है यहां पर कि सिक्स एटी सेवन का रिलेशन जिस प्रकार से यहां पर सिक्स ट्वेल्व के साथ दे रखा है, ठीक उसी प्रकार सिक्स ट्वेंटी वन का रिलेशन वहां पर फाइव फोर्टी सिक्स के साथ दे रखा है। तो आपको बताना है यहां पर कि सेवन हंड्रेड थर्टीन के साथ कौन सी संख्या का रिलेशन यहां पर देखने को मिलेगा। ठीक है, तो पहली प्रायोरिटी होती है कि इसके बीच का रिलेशन क्या चल रहा है, पहले हम इसको देख लें किस प्रकार से ये दोनों संख्याएं एक दूसरे से संबंधित है। इसको कहते हैं नंबर एनालॉगी, है ना, कि नंबर्स के बीच में आपस में कोई ना कोई समानता होगी, उस समानता के बिहाफ पे आपको फाइंड करना होता है। तो इसमें से बड़ा क्या है, तो आपको हो गया सर सिक्स एटी सेवन बड़ी संख्या है, है ना। सिक्स एटी एटी सेवन में से अगर हम मान लो छह सौ बारह को माइनस कर दें, पहली प्रायोरिटी माइनस पे ही देख लेते हैं। सात में से दो माइनस करेंगे पांच हो जाएगा, आठ में से एक माइनस करेंगे सात, पिचहत्तर का डिफरेंस दिख रहा है। यहाँ कितने का डिफरेंस है जरा गौर से देखिए, छह सौ इक्कीस में से पाँच सौ अगर छियालीस माइनस करेंगे तो छह सौ इक्कीस और पाँच सौ छियालीस में माइनस करेंगे तो ग्यारह में से छः जाएगा, कितना हो जाएगा पाँच। इधर कितना बच जाएगा तो आपको हो गया सर इधर बच गया आपका एक, इससे कैरी लेगा, ग्यारह में से चार माइनस करेंगे तो सात हो जाएगा। यहाँ भी डिफरेंस पचहत्तर है और यहाँ भी डिफरेंस पचहत्तर है, मतलब क्लियर हो गया कि वही संख्या यहाँ पर होगी जिसके साथ तीन सौ तेरह का डिफरेंस कितना होना चाहिए, पचहत्तर होना चाहिए, और उसमें सात सौ तेरह क्या होगी, बड़ी संख्या होगी। तो हम सीधा क्या कर देते हैं, तीन सौ सॉरी सात सौ तेरह में से पचहत्तर ही सीधे माइनस कर देते हैं, वो संख्या मिल जाएगी। तीन में से पांच नहीं जाएगा, कैरी हो गया। तेरह में से अगर हम पांच माइनस करेंगे तो कितना हो जाएगा आठ, इधर को कितना हो जाएगा दस में से सात माइनस करेंगे कितना हो गया तीन, और इधर कितना हो जाएगा दो, आपको हो गया सर छः। सिक्स थर्टी एट किसी ऑप्शन में है क्या, आपको हो गया हाँ सर चौथा, यानी कि D will be the right answer. जिसका भी आंसर सी सिक्स थर्टी एट आया है उसका आंसर बिल्कुल क्या है, सही है। क्लियर है भाई, बहुत बढ़िया। अगले क्वेश्चन का आंसर जरा फटाफट से बताइए क्या होगा। बोला गया कि निश्चित कोड भाषा में ई ए जी ई आर को किसी कोड में A E R A E H R E लिखा जाता है, उसी तरीके से जी I R L S को आई जी डबल एस एल लिखा जाता है, तो I double S U E को कैसे लिखा जाएगा ये आपसे पूछा गया। फटाफट से बताइए इसका आंसर क्या होगा, जल्दी करिए।
देखिए इधर क्या लिखा गया है, ई ए जी ई आर है ना, को क्या लिखा गया है, ए ई एच आर ई लिखा गया, ठीक है। तो ई यहां पर दिख रहा है, ए यहां पर दिख रहा है, ये ई यहां पर दिख रहा है, आर यहां पर दिख रहा है, लेकिन जी और एच के बीच में प्लस वन का रिलेशन दिख रहा है, सेम प्लेस पे है और प्लस वन हो रहा है यहाँ पे। उसी तरीके से ये भी मैच करिए, देखिए यहाँ पे आई पहले हो गया, जी बाद में हो गया, फिर एस पहले हो गया, एल बाद में हो गया, और आर अट्ठारह में एक जोड़ेंगे तो एस नाइनटीन हो जाएगा। तो उसी तरीके से I double S U E को क्या लिखा जाएगा, I double S U E को एस और आई को क्रॉस कर देंगे, यहाँ पर एस पहले होगा, आई बाद में हो जाएगा, ई पहले हो जाएगा, यू बाद में हो जाएगा, और एस नाइनटीन प्लस वन करेंगे तो टी ट्वेंटी हो जाएगा। एस आई टी है ना, तो एस आई टी यहाँ नहीं है, एस आई टी ई यू यहाँ दिख रहा है आपको, हो गया sir third will be the right answer. जिस किसी का भी आंसर तीसरा आया है उसका आंसर बिल्कुल क्या है, सही है, ठीक है, बहुत बढ़िया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर जरा फटाफट से बताइए क्या होगा, गौर से देखिए यहाँ पे। अगला क्वेश्चन बोला गया कि यहाँ पर कौन से साइन को, सॉरी मल्टीपल और माइनस, मल्टीपल और माइनस को अगर आपस में इंटरचेंज कर दिया जाए तो आपस में इंटरचेंज करने पर यहाँ पर कौन सा इक्वेशन बैलेंस हो जाएगा, बराबर हो जाएगा। बहुत अच्छा क्वेश्चन होता है, इस टाइप के क्वेश्चन ना थोड़ी सी प्रॉब्लम करते हैं, टाइम टेकिंग होते हैं, समय ज़्यादा लगता है आपको सॉल्व करने के लिए। और इसके लिए हमने एक टेक्निक बताया था आपको कि वो संख्या हमेशा ध्यान रखने वाली बात होती है जो डिवाइड का, जो संख्याएं आपस में कट जाती हैं ज़्यादातर केसेज वहीं से क्या होते हैं, क्लियर हो जाते हैं, ठीक है। आइए इसमें देखते हैं, माइनस और मल्टीपल को चेंज करने के लिए बोला गया है, तो अब थोड़ा सा दिमाग लगाइए यहाँ पे कि माइनस के जगह मल्टीपल और मल्टीपल के जगह माइनस होगा, लेकिन डिवाइड तो चेंज होगा नहीं, और सोलह चार से डिवाइड हो जाता, आपको कहोगे हाँ सर ये भी हो जाएगा, आठ दो से डिवाइड हो जाता ये भी हो जाएगा, चार दो से डिवाइड हो जाएगा ये भी डिवाइड हो जाएगा, और सत्ताईस नौ से डिवाइड हो जाएगा, ये चारों के चारों डिवाइड हो जा रहे हैं, मतलब अब की बार यहां पर डिवाइड वाला कॉन्सेप्ट आपका यूज नहीं होगा। अब यहां पर हम क्या कर सकते हैं, जरा दिमाग लगाइए। तो अब एक एक करके चेक कर लेते हैं, माइनस के जगह मल्टीपल और मल्टीपल के जगह माइनस करेंगे तो इसकी वैल्यू क्या हो जाएगी, जरा गौर से देखिए, पाँच छः का तीस हो जाएगा, इसमें से माइनस कर देंगे और प्लस इधर कितना हो जाएगा माइनस तीन, प्लस इधर कितना हो गया सोलह को चार से डिवाइड करेंगे तो चार चौके सोलह हो जाएगा, तो तीस चार चौंतीस, चौंतीस में से तीन अगर माइनस करेंगे ना, देखिए चौंतीस माइनस अगर तीन करेंगे तो क्या हो जाएगा आपका इकतीस हो जाएगा। तो ये तो आपका सही है, लेकिन आपसे ये बोला गया था कि कौन सा समीकरण सही नहीं है, मतलब इसमें से तीन सही होंगे, एक कोई ऐसा होगा जो गलत होगा। पहला तो सही हो गया भाई। दूसरे की बात करते हैं तो यहां पर माइनस के जगह पर अगर मल्टीपल और मल्टीपल के जगह पर माइनस कर दें तो अब क्या होगा, जरा गौर से देखिए, पहले डिवाइड को करेंगे तो आठ को दो से डिवाइड करेंगे चार हो जाएगा, और चार का गुना करेंगे तीन में तो चार तिया कितना हो जाएगा बारह, यानी कि ग्यारह प्लस छः और माइनस बारह का क्रम दिखेगा। इन दोनों का बीच का डिफरेंस माइनस वन होगा, छह में से एक माइनस करोगे तो पांच हो जाएगा, मतलब दूसरा वाला भी बिल्कुल मैच कर रहा है, पहला वाला भी मैच कर गया, दूसरा वाला भी मैच कर गया, इन इसका डिफरेंस जो होगा वो कितना आ जाएगा, पांच आ जाएगा।
तीसरे ऑप्शन की अगर हम बात करें तो यहाँ पर क्या दिख रहा है जरा गौर से देखिए। तो यहाँ पर मल्टीपल के जगह पर माइनस और माइनस के जगह अगर मल्टीपल करेंगे तो सबसे पहले डिवाइड किया जाएगा, चार को दो से डिवाइड करेंगे दो और दो का छः में गुना करेंगे बारह हो जाएगा, यानी सेवन माइनस एट प्लस क्या हो जाएगा आपका ट्वेल्व हो जाएगा। ठीक है, अब जरा गौर से देखिए बारह और सात कितना हो जाएगा, तो आपको हो गया सर बारह सात उन्नीस माइनस आठ करेंगे तो कितना हो जाएगा आपका ग्यारह। तो ये भी आपका बिल्कुल क्या कर रहा है, मैच कर रहा है। आप तीन जब मैच कर गए, तीन जब सही हो गए तो क्लियर है, चौथा गलत होना चाहिए, लेकिन एक बार वेरीफाई कर लेते हैं। ठीक है, माइनस के जगह पर मल्टीपल और मल्टीपल के जगह माइनस कर लेते हैं भाई। तो सबसे पहले यहां पर डिवाइड करेंगे, नौ तिरी सत्ताईस तीन बार हो गया आपको हो गया हाँ, और तीन का गुना करेंगे चार में तो चार तिया बारह हो जाएगा, मतलब सात माइनस दो और प्लस कितना हो जाएगा बारह। बारह और सात कितना हो जाएगा तो आपको हो गया सर उन्नीस माइनस दो करेंगे तो कितना हो जाएगा सत्रह होगा। इस चीज को ध्यान रखिएगा। तो जिस किसी का भी आंसर यहां पर अठारह, देखो अठारह यहां पर क्या हो रहा है, गलत हो रहा है, और जिस किसी का भी आंसर यहां पर फोर आया है कि गलत होगा, वही आंसर क्या होगा, सही होगा, और answer four will be the right answer. Exam में ध्यान रखने वाली बात होती है, ऐसे क्वेश्चन में टाइम क्या होते हैं, ज़्यादा लगते हैं, और इनके लिए थोड़ी सी स्पीड की प्रैक्टिस करनी पड़ेगी, कैलकुलेशन की प्रैक्टिस करनी पड़ेगी, जिससे आप स्पीड में इसको क्या कर सको, सॉल्व कर सको। और कुछ ही ऐसे क्वेश्चन होते हैं एग्जाम में जो ज़्यादातर लोगों से नहीं होते हैं, और उन्हीं क्वेश्चन को आपको करने हैं ताकि आप बाकी लोगों से अलग हों। जो अलग होते हैं वही मेरिट में होते हैं, और जो मेरिट में होते हैं उन्हीं का सिलेक्शन होता है। ठीक है, सी ऑप्शन नहीं होगा रोशनी जी, डी ऑप्शन हो जाएगा। ठीक है, अगले क्वेश्चन को जरा गौर से देखिए क्या लिखा गया। कागज को नीचे दिए दिखाए गए आकृति के अनुसार क्या किया गया, मोड़ा गया है और काटा जाता है। तो बताइए कि कौन से ओपन करने के बाद इसमें से डायग्राम यहां पर दिखेगा। ठीक है, आइए देखिए यहां पे क्या हो रहा है। सबसे पहले पेपर को इस तरीके से फोल्ड किया गया तो पेपर का केवल इतना हिस्सा दिख रहा है। उसके बाद इस वाले पोर्शन को ऊपर से नीचे की तरफ फोल्ड किया गया तो केवल इतना हिस्सा दिख रहा है। अब उसके बाद इसमें कटिंग किया गया है। तो सबसे पहले हम इसको ऊपर ओपन करेंगे, कटिंग करने के बाद जब ओपन करेंगे तो ये वाला एरो आपका यहीं पर बनेगा, ये ट्रेंगल आपका कुछ इस तरीके से बनेगा और ये वाला एरो आपका यहाँ पर ऐसे बनेगा। जस्ट इसको ओपन करेंगे यहाँ पे तो ये वाली एरो यहाँ हो जाएगा, ये वाला एरो यहाँ हो जाएगा, देन ट्रेंगल इस तरीके से बनेगा। इस चीज को ध्यान रखिएगा इस तरीके से। इतने से देखिए कहानी बन पा रही है क्या। तो ये वाला एरो एक दूसरे का विपरीत होना चाहिए था, ये गलत हो गया। ये दोनों एक दूसरे के विपरीत हैं लेकिन ये एक ही दिशा में दे रखे हैं इसलिए गलत हो गया। यहाँ भी एक दूसरे के विपरीत हैं, यहाँ भी एक दूसरे के विपरीत है, ट्रायंगल भी एक दूसरे के विपरीत हैं। और ये एरो देखिए, ये वाला एरो जो बना है ना, यहाँ पर जब एरो बनाओगे तो ये वाला पोर्शन इधर की तरफ होना चाहिए था, जबकि ये आपका दोनों एक ही दिशा में दिख रहा है, तो ये भी आपका गलत हो गया। क्लियर हो गया कि अब डी आंसर आपका बिल्कुल क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। तो जिस किसी का भी आंसर डी आया है उसका आंसर बिल्कुल क्या है, सही है। अच्छा, ग्यारह नंबर का था सर जी सी, कोई बात नहीं, गुड।
ठीक है भाई, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा आपका, डी बिल्कुल क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। इस क्वेश्चन का आंसर जरा फटाफट से बताइए क्या होगा। उस शब्द युग्म का चयन करें जो दिए गए शब्दों के जोड़े में व्यक्त किए गए संबंध के समान सबसे अच्छा प्रतिनिधित्व करता है। अब यहां पर आपको बताना है कि जिस प्रकार मुर्गी का रिलेशन कूप के साथ है, ठीक उसी प्रकार इनमें से किसके साथ रिलेशन वही रिलेशन मैच कर रहा है। इसको वर्ड एनालॉगी का क्वेश्चन कहते हैं, है ना। जिस प्रकार मुर्गी का कूप के साथ रिलेशन है, ठीक उसी प्रकार से यहां पर इनमें से किसका रिलेशन उसी तरीके से परफेक्ट तरीके से मैच कर रहा है। जल्दी करिए। तो भाई एक चीज देखने को मिल रहा है यहां पर कि मुर्गी के रहने का जो स्थान होता है ना, उसे किस नाम से जानते हैं, कूप के नाम से। तो घोड़ा मैदान में नहीं रहता, हाथी पत्तियों पर नहीं रहती, गाय घास पर नहीं रहती, लेकिन मधुमक्खी का घर क्या होता है, छाता होता है। तो आपको होगे सर यहां पर बी आंसर बिल्कुल क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। इस चीज को ध्यान रखिए। जिसे दरबा कहते हो ना, मुर्गी का दरबा, उसी को हम किस नाम से जानते हैं, कूप के नाम से जानते हैं। इस चीज को ध्यान रखिएगा। तो बी ऑप्शन प्रॉपर तरीके से बिल्कुल क्या हो रहा है यहां पर आपका मैच हो रहा है। बहुत बढ़िया। नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर जरा फटाफट से बताइए। बोला गया कि इन आकृतियों के क्रम के बिहाफ पे इसके जस्ट बाद अगली कौन सी आकृति देखने को मिलेगी, है ना। तो पहले देखिए कि इनके बीच आखिरकार क्रम चल क्या रहा है, क्योंकि इनके क्रम के ही बाद आपको अगली आकृति बतानी है। तो जब तक इनके क्रम मिलेंगे नहीं तब तक हम अगली आकृति भी नहीं बता सकते। तो पहले इसके बीच रिलेशन देखिए कि आखिरकार किस प्रकार का रिलेशन इसके बीच में चल रहा है। फटाफट से बताइए, जल्दी करिए, क्या होगा इसका आंसर भाई। देखिए यहां पे हमें एक चीज दिख रहा है यहां पर कि एक क्रॉस की लाइनिंग बनी है, एक डॉट बना है और एक स्क्वायर जैसी आकृति यहां पर बनी है। नेक्स्ट वाले पार्ट में क्या हुआ कि ये दोनों एक दूसरे के इधर की तरफ हो गए, क्रॉस वाला जो सबसे ऊपर था वो घूम करके यहां पे आ गया और एक दूसरे के एंटी भी हो गए, ठीक है। इसके बाद वाले कंडीशन में क्या दिख रहा है कि ये अपना फिर उसका इसका पोजीशन उल्टा हो गया और ये जो क्रॉस वाला था फिर मूव करके नीचे की तरफ आ गया और उल्टा हो गया और ये अभी उसी पोजीशन में है। गौर से देखिए, तो पहले वाले कंडीशन में एक डायग्राम उसी पोजीशन में था, दूसरे वाले कंडीशन में दो की पोजीशन चेंज हो गई, एक अभी उसी पोजीशन में आ गया, है ना, मतलब ये आपका उसी पोजीशन में है और सबसे ऊपर वाला क्रॉस करके ये नीचे आया है। फिर तीसरे वाले कंडीशन में क्या हुई है कि यहां पर ये मूव करके यहां पे चला गया और सबकी पोजीशन फिर से एक साइड में हो गई। तो ये वाला डायग्राम इसके साथ मैच कर रहा है ना, आपको हो गया हाँ सर। गौर से देखिए, ये वाली कंडीशन इसके साथ मैच कर रही है, आपको हो गया सर बिल्कुल मैच कर रही है। तो ऑब्वियस सी बात है ये वाली कंडीशन इसके साथ मैच करेगी और फिर इसके बाद ये वाली कंडीशन इसके साथ मैच करनी चाहिए। तो जो चेंजिंग इन दोनों के बीच हुआ है वही चेंजिंग इनके बीच होना चाहिए, ठीक है। अब जरा गौर से देखिए कि ये वाला जो आकार था जस्ट इसमें जाने के बाद उल्टा हो गया था, तो यहां पर ये वाला जो आकार होगा, ये आपका स्क्वायर जो दिख रहा है कलरफुल स्क्वायर, वो यहां पर होना चाहिए, ठीक है। अच्छा, उसके बाद क्या हुआ था, उसके बाद यहां पर क्या हुआ था कि ये जो क्रॉस का साइन यहां पर बना हुआ था बीच वाला डायग्राम, वो नीचे की तरफ आया और उल्टा हो गया है। तो यहां पर क्रॉस का साइन जो है वो नीचे आएगा, उल्टा बनेगा, मतलब क्रॉस का साइन यहां हो जाएगा, ये लाइनिंग ऐसे बन जाएगी। तीसरे नंबर पे जो ये था सबसे नीचे, वो बीच की तरफ चला गया, उसकी पोजीशन चेंज नहीं हुई है। तो यहां पर ये बीच में हो जाएगा, डॉट सर्कल जो के साथ लाइनिंग था, इस तरीके से डायग्राम दिखना चाहिए। अब देखिए कौन से ऑप्शन में ये मैचिंग दिख रही है, ये मैचिंग कौन से ऑप्शन में दिख रही है, तो स्क्वायर के बाद इसमें तो किसी में भी नहीं दिख रही है जी। ये इसके साथ मैच किया, ये इसके साथ मैच किया, तो ये इसके साथ मैच होना चाहिए। हाँ, तो जो चेंजिंग यहाँ हुई है वही वहाँ होना चाहिए, ठीक है। तो उसके हिसाब से फिर क्या प्रॉब्लम आ रही है, देखिए यहाँ पे ये उल्टा था तो इसका पोजीशन सीधा हो गया यहाँ पे, ठीक है। फिर उसके बाद क्रॉस की जो साइनिंग साइन था वो ऊपर की तरफ चला गया, यहाँ पे जो बीच में था वो नीचे की तरफ आ गया, तो नीचे ही आना चाहिए। और फिर ये वाला पोजीशन इसका बीच में गया था यहाँ पे, तो ये बीच में ही जाएगा, ठीक है। तो इससे तो कोई मैच ही नहीं कर रहा फिर तो यहाँ पे, इसका मतलब कुछ और रिलेशन चल रहा है इसमें। एक बार फिर से देखिए शुरू से, बहुत अच्छा क्वेश्चन है, मतलब एक बार कंफ्यूजन जरूर हो रहा है इसमें, है ना। देखिए यहाँ पे पहली वाली आकृति यहाँ पर मूव करके यहाँ पे आ गई, ये वाला उल्टा हो गया और ये वाला डायग्राम मूव करके यहाँ आया है और उल्टा भी हो गया, ठीक है। नेक्स्ट वाले पार्ट में क्या हो रहा है कि ये अपना फिर से पोजीशन चेंज कर दिया, ये वाला पोजीशन क्या हो गया, फिर से ये आपका जो सेकेंड वाला डायग्राम था वो नीचे की तरफ यहाँ आ गया और ये आप, आपका पोजीशन उसी तरीके से इसमें दिख रहा है। इसके बाद वाले कंडीशन में इसकी पोजीशन एज it is है और इन दोनों की पोजीशन भी उल्टा हो गई, और ये आपका जो क्रॉस था सबसे नीचे था वो वही है, ये वाला मूव करके यहाँ पर चला गया। तो हो क्या रहा है जरा गौर से देखिए, पहले ये सबसे ऊपर वाला नीचे की तरफ, फिर उसके बाद नीचे की तरफ जब सबसे किनारे चला गया तो फिर उसके बाद इसका मूवमेंट आपका क्या हो गया था, जारी हो गया था, ये ऊपर की तरफ गया और फिर उसके बाद ये ऊपर चला गया, ठीक है। तो अब की बार जो मूवमेंट होना चाहिए वो क्या होना चाहिए, सबसे नीचे होना चाहिए, तो वो नीचे हो गया है और इसकी पोजीशन क्या हो गई है, इन दोनों की उल्टा हो गई है, ये अपने एज it is इसी पोजीशन में है। तो पहली बार में जो स्थिर था वो ये स्थिर था, दूसरी बार में जो स्थिर था, दूसरी बार में जो स्थिर था वो ये स्थिर था, और तीसरी बार में जो स्थिर था वो आपका ये स्थिर था। तो चौथी बार में फिर क्रॉस स्थिर होना चाहिए, तो स्थिर है। पांचवी बार में आपका क्या स्थिर होना चाहिए, तो आपका ये स्क्वायर वाला जो पोजीशन है वो स्थिर होना चाहिए। तो ये लाइनिंग तो आपको ऐसे ही मिलेगी, ठीक है, मतलब ये क्लियर हो गया कि ये आपका यहां पर रहेगा, ठीक है। तो अब आपका बी ऑप्शन गलत हो गया और आपका सी ऑप्शन भी क्या हो गया, आपका गलत हो गया।
अब इनकी पोजीशन भी क्या होगी, चेंज होगी। ये स्थिर हो गया तो इन दोनों की पोजीशन क्या होगी, चेंज होगी। तो ये यहां पर चला आएगा और ये यहां पर चला जाएगा। तो इधर की साइड में क्रॉस होना चाहिए और ये उठ करके कहां जाएगा, तो आपका बीच में चला जाएगा। तो क्रॉस जो होगा वो सबसे नीचे होना चाहिए या ऊपर। तो उस कंडीशन में यहां पर इन दोनों की पोजीशन चेंज भी होनी है, ये इस साइड में हो जाएगा और ये इधर की साइड में आएगा। तो आपका ए जो होगा ना वो गलत हो जाएगा। देखिए दोनों एक ही साइड में बना रखा है, जबकि दोनों यहाँ पर अपोजिट डायरेक्शन में थे तो इनकी पोजीशन चेंज होनी थी। डी आंसर जिसका भी आया है उसका आंसर बिल्कुल क्या है, सही है। D will be the right answer. ठीक है, बहुत अच्छा क्वेश्चन। देखिए यहाँ पे क्या हमने किया, गौर से देखिए। यहाँ पे पहले वाले में स्टार की पोजीशन चेंज हुई, दूसरे वाले में स्क्वायर की पोजीशन चेंज हुई और तीसरे बारे में इसकी पोजीशन चेंज हुई है। ठीक है, जगह चेंज किए हैं। फिर अगली बार में स्टार जगह चेंज करेगा और उसके बाद आपका ये जगह चेंज करेगा। तो ये जब जगह चेंज करेगा तो आपका सेकेंड नंबर पे आ गया यहाँ पे और उसी पोजीशन में दिखेगा। Then उसके बाद ये जो दोनों थे इन दोनों की आपस में इंटरचेंजिंग होनी थी, मतलब ये उल्टा हो जाएगा और ये इधर उल्टा हो जाएगा। तो ये जब उल्टा होगा तो इधर की तरफ बनेगा डॉट और ये जब उल्टा होगा तो इधर की तरफ क्रॉस बनेगा। और ये कौन से ऑप्शन में दिख रहा है, तो आपको हो गया सर डी ऑप्शन में दिख रहा है। जिस किसी का भी आंसर डी आया है उसका आंसर बिल्कुल क्या है, सही है। ठीक है, बहुत बढ़िया। चलिए अगले क्वेश्चन का आंसर जरा फटाफट से बताइए क्या होगा। लिखा गया यहां पर ए मल्टीपल बी का अर्थ है ए बी का पिता है, ए माइनस बी का अर्थ है ए बी की मां है और ए डिवाइड बी का अर्थ है ए बी का भाई है। तो निम्नलिखित में से कौन सा अभिव्यक्ति दर्शाता है कि पी आर का पिता है? पी आर का पिता कौन सा ये प्रेजेंट कर रहा है? चार ऑप्शंस दिए गए हैं यहाँ पे, फटाफट से इसका आंसर बताइए। तो सबसे पहले क्या करते हैं, यहाँ पर कोडिंग जो दी गई है ना उसके आधार पे हम इसके रिलेशन को रीड कर सकते हैं। जरूरी नहीं है कि सबका डायग्राम बनाया ही जाए, है ना। इसको प्रॉपर तरीके से उंगलियां रख करके रीड कर सकते हैं। कैसे, आइए देखिए यहाँ पे सबसे पहला साइन जो मल्टीपल का था उसका मतलब क्या था, फादर। तो हमने यहां पर फादर लिख दिया। ठीक है, अब क्यू जो है वो आर का पिता हो गया। फिर क्या बोला गया यहां पर, डिवाइड का साइन। डिवाइड का मतलब क्या था, भाई। तो यहां पर ब्रदर कर, इसके पिता का ये क्या हो गया, भाई हो गया। क्वेश्चन क्या फाइंड करना है, पी आर का पिता है। क्या पी आर का पिता दिख रहा है आपको? कहोगे नहीं सर, ये पिता का भाई दिख रहा है, मतलब चाचा दिख रहा है, तो ये आपका गलत हो गया। यहां पर डिवाइड का मतलब क्या था दोस्त, आपको कहोगे सर डिवाइड का मतलब क्या था, ब्रदर था, तो यहां पर हमने ब्रदर बना दिया। और मल्टीपल का मतलब क्या था, फादर था। अब आप जरा गौर से देखिए, क्यू आर, क्यू जो है वो आर का भाई हो गया और भाई का जो पिता होगा इसका भी क्या हो जाएगा, पिता हो जाएगा। अब आप बताइए पी आर का पिता दिख रहा है आपको? कि हाँ सर बिल्कुल दिख रहा है, मतलब सेकेंड आंसर आपका क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। B will be the right answer. Diagram बना के देख सकते हैं इसका। यहां पर डिवाइड का मतलब क्या हो गया, ब्रदर, यानी क्यू जो है वो भाई हो जाएगा आर का, और यहां पर पी जो है मल्टीपल का साइन का मतलब फादर हो गया, तो पी जो है वो क्यू का क्या हो जाएगा, पिता हो जाएगा, तो पी यहां पर बन गया पिता।
तो पी क्यू का तो पिता है ही, साथ ही साथ आर का भी पिता होगा, और यही आपको फाइंड करना था कौन से इक्वेशन में पी आर का पिता दिख रहा है, तो वो सेकेंड ऑप्शन में दिख रहा है। तो आदत बनाइए डायग्राम बनाने की नहीं, बल्कि आदत बनाइए क्वेश्चन को रीड करने की। रीड करना सीख जाएंगे तो क्वेश्चन को, ऑप्शन को देखेंगे, उंगलियां रखेंगे, काउंट करेंगे और उसके आधार पे इजीली बता देंगे कि आखिरकार उसके बीच में रिलेशन क्या बन रहा है। आई बात समझ में? बहुत बढ़िया, गुड। नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर जरा फटाफट से बताइए क्या होगा। थ्री टू का रिलेशन है थर्टी फाइव के साथ, वन फोर का रिलेशन है सिक्सटी फाइव के साथ। तो पूछा गया वही रिलेशन इन संख्याओं के बीच में कौन संख्या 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 के साथ दिख रहा है। तो सबसे पहली प्रायोरिटी क्या होती है कि जो छोटी छोटी संख्याएं होती है उनके बिहाफ पे हम बड़ी संख्या को फाइंड करें। क्लियर है भाई? अब आप जरा बताओ कि चार और एक से पैंसठ कैसे ला सकते हैं। तो अब यहां पर बड़ी मुश्किल है भाई कि चार और एक से पैंसठ हम ला सकते हैं, जोड़ के ला नहीं सकते, गुना करके ला नहीं सकते, स्क्वायर ही सोच सकते हैं हम आपको कि हाँ। तो चार का स्क्वायर करेंगे सोलह हो जाएगा, एक के स्क्वायर करेंगे सोलह एक सत्रह हो रहा है, नहीं हो रहा है। क्यूब एक बार सोचिए तो चार का अगर क्यूब करेंगे तो चार चौके सोलह चौके चौंसठ हो गया, और एक का अगर क्यूब करेंगे तो एक होगा, चौंसठ प्लस एक करेंगे तो ये वैल्यू कितना हो रही है, पैंसठ हो रही है। मतलब इन दोनों संख्याओं का क्यूब करके जोड़ने पर अगली संख्या मिल रही है। अगर यहां भी वेरीफाई हो गया तो हमारा सोचना सही है। तो यहां पर तीन का क्यूब करके प्लस दो का क्यूब कर देंगे बराबर तीन का नौ, नौ त्रि सत्ताईस हो जाएगा और प्लस दो दूना चार, चार दूना आठ हो जाएगा। सत्ताईस आठ कितना हो गया तो आठ सात पंद्रह को पाँच, एक करी दो एक तीन पैंतीस, बिल्कुल क्या कर रहा है, मैच कर रहा है। अब आप बताइए यहां पर कौन सा रिलेशन परफेक्ट तरीके से यहां मैच कर रहा है। दोनों संख्याओं का क्यूब जोड़ने के बाद अगली संख्या निकल करके आ रही है, ठीक है। तो अब जरा बताइए यहां पर कौन सा रिलेशन हो रहा है भाई। तो अगर हम इसकी बात करें तो तीन तिया नौ, नौ त्रि सत्ताईस और प्लस दो दूना चार दूना आठ, तो इसको जोड़ेंगे तो आठ सात पंद्रह को पाँच होना चाहिए इकाई में, ये गलत हो गया। पाँच पचे पच्चीस, पाँच एक सौ पच्चीस हो गया और चार चौके सोलह चौके चौंसठ हो गया। पाँच चार नौ हो जाएगा, इकाई अंक नौ नहीं दिख रहा, ये भी आपका गलत हो गया। अब बात बची किसकी, पहले और चौथे की, इन दोनों में से कोई एक सही होना चाहिए। तो सात का क्यूब कितना होता है, सात सत्ते उनचास हो जाएगा और उसमें अगर सात का गुना करेंगे तो नौ सत्ते तिरसठ को तीन छः कैरी, सात चौक अट्ठाईस और छः कितना हो जाएगा तो अट्ठाईस और छः हो जाएगा आपका चौंतीस, तीन सौ तिरालीस कितना हो जाएगा। सात का क्यूब जो हो गया वो कितना हो गया, तीन सौ तिरालीस हो गया, प्लस दो का क्यूब अगर करेंगे तो कितना हो जाएगा आठ, इसको जोड़िए आठ तीन कितना हो जाएगा ग्यारह को एक कैरी, चार और एक कितना हो गया पांच, और इधर कितना हो गया तीन, तीन सौ इक्यावन मैच कर रहा है आपको हो गया। हाँ sir, A will be the right answer. तो जिस किसी का भी आंसर यहां पर ए आया है, ऑप्शन नंबर फर्स्ट आया है, उसका आंसर बिल्कुल क्या आया है, सही है, ठीक है, बहुत बढ़िया। अगली क्वेश्चन का आंसर जरा फाइंड करिए फटाफट से, इसका आंसर क्या होगा गौर से देखिए।
बोला गया यहां पर दो स्टेटमेंट है, उसके आधार पर फाइंड करना है कि इन तीनों कंक्लूजन में से कौन सा कंक्लूजन सही है और कौन सा कंक्लूजन आपका गलत है। तो सबसे पहले क्या करते हैं ऐसे क्वेश्चन में, उसके डायग्राम को बनाने की कोशिश करते हैं स्टेटमेंट के अकॉर्डिंग जो भी रिलेशन दिया गया है, और उसके बिहाफ पे फाइंड करते हैं, वेन डायग्राम के बिहाफ पे फाइंड करेंगे कौन सा कंक्लूजन सही है और कौन सा कंक्लूजन आपका गलत है। ठीक है, आइए देखिए यहां पे सबसे पहला डायग्राम यहां पर क्या कह रहा है, ऑल ए आर आर, यानी ए का सारा हिस्सा क्या हो गया, आर हो गया। All R R C, R का सारा हिस्सा क्या हो गया, सी हो गया। पहला कंक्लूजन कह रहा है all A R C, A का सारा हिस्सा सी के अंदर है, आप कहोगे हाँ बिल्कुल है। Some R R A, R का कुछ हिस्सा ए में है, जब ऑल का रिलेशन है तो सम बिल्कुल होगा। और नो सी आर ए, तो सी और ए के बीच में देखो यहां पर नो का रिलेशन हमको नहीं दिख रहा है, तो ये आपका गलत हो गया। केवल पहला और दूसरा क्या हो रहा है सही, both conclusion first and second follow, यानी कि fourth will be the right answer. जिस किसी का आंसर चौथा आया है उसका आंसर बिल्कुल क्या है, सही है। ठीक है भाई, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर जरा फटाफट से बताइए। लिखा गया है यहां पर कि चाकू का रिलेशन जिस प्रकार काटने से संबंधित है, ठीक उसी प्रकार करछुल का रिलेशन इनमें से किसके साथ देखने को मिलेगा। चाकू का रिलेशन जिस प्रकार काटने से संबंधित है उसी प्रकार करछुल का रिलेशन इनमें से किसके साथ बन पाएगा, ये आपसे पूछा गया है, फटाफट से बताइए। चलिए देखिए यहां पे भाई चक्कू का काम क्या होता है, काटना होता है, आप कहोगे हाँ। तो करछल का जो काम होता है वो काटना नहीं होता है, कूटना नहीं होता है, है ना, टुकड़ा नहीं होता है, फैलाना फैलावा नहीं होता है, बल्कि परोसना होता है। जैसे सब्जी और दाल आप निकालते हो करछुल से और दूसरे के थाली में परोसते हो, देते हो, उसी को परोसना कहते हैं। इस चीज को ध्यान रखिएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन बोला गया है कि इनमें से कौन से साइन को पुट किया जाए इस इक्वेशन में, जिसके रखने से इक्वेशन क्या हो जाएगा, बैलेंस हो जाएगा। अब ऐसे क्वेश्चन के लिए हमने आपको बताया था क्या कि सबसे पहले देखा करिए डिवाइड का साइन जो है वो आपस में संख्याएं क्या डिवाइड हो पा रही हैं। तो तीन ऑप्शन है, पहला, दूसरा, चौथा, जिसमें डिवाइड का साइन है और वो 25 के ही साथ रिलेशन है। 25 को 5 से डिवाइड करेंगे तो डिवाइड हो जाएगा। तो आप एक एक को रख करके देख करिए, देखिए कहानी कहां पर बन पा रही है भाई। अगर 25 को 5 से डिवाइड करेंगे तो कितना हो जाएगा, 5। इसके साइन को लें अगर मल्टीपल को तो 10 का 5 गुना करेंगे, 10 गुना करेंगे तो कितना हो जाएगा 50। 50 में से 2 माइनस करेंगे तो 48। 48 निकल कर क्या आ रहा है, आप कहोगे नहीं सर, मतलब पहला गलत हो गया। यहां पर 25 को 5 से डिवाइड किए 5 हो गया, ठीक है। अब 5 में से माइनस करेंगे 10 को तो माइनस का 5 होगा, और माइनस के 5 में अगर हम 2 जोड़ेंगे तो क्या हो जाएगा आपका माइनस का तीन हो जाएगा, ये भी मैच नहीं कर रहा है। इस वाले कॉन्सेप्ट को देखिए, पच्चीस में पाँच का गुना करेंगे, पच्चीस पाँच एक सौ पच्चीस हो जाएगा, और फिर उसमें हम जोड़ेंगे दस को तो एक सौ पैंतीस हो जाएगा, और माइनस दो करेंगे तो फिर तेरह नहीं आएगा, ये भी आपका गलत हो गया। अब एक ही ऑप्शन बचा है, इसको देखते हैं। पच्चीस को पाँच से डिवाइड करेंगे तो पाँच बच गया, फिर उसके बाद पाँच प्लस क्या कर देंगे दस, प्लस का साइन है यहाँ पर दस कर दिए, और माइनस क्या कर दिए दो कर दिए, तो पंद्रह में से अगर दो माइनस करेंगे तो क्या हो जाएगा तेरह हो जाएगा, जो बिल्कुल मैच कर रहा है, यानी कि आपका आंसर डी बिल्कुल क्या हो जाएगा सही। फोर्थ जिसका भी आंसर आया है, डी जिसका भी आंसर आया है, उसका आंसर बिल्कुल क्या है सही है। क्लियर है भाई, बहुत बढ़िया, गुड। चलिए अगले क्वेश्चन का आंसर जरा फटाफट से बताइए क्या होगा, गौर से देखिए। तीन स्टेटमेंट दिए गए हैं, उनके आधार पे तीन कंक्लूजन दिए गए हैं। फाइंड करना है कि कौन सा स्टेटमेंट, सॉरी कौन सा कंक्लूजन दिए गए स्टेटमेंट के दिए गए रिलेशन के आधार पे सही है और कौन सा गलत है। ठीक है, चलिए इसका आंसर फटाफट से बताइए क्या होगा, जल्दी करिए। सभी टमाटर मटर हैं, कुछ मटर आलू हैं, सभी आलू फल हैं, उसके आधार पे तीनों में से कौन सा सही है कौन सा गलत है, ये आपसे पूछा गया है, है ना। तो सभी टमाटर मटर हैं, टमाटर का सारा हिस्सा क्या हो गया मटर हो गया। फिर क्या बोला गया कुछ टमाटर आलू हैं, तो टमाटर का कुछ हिस्सा किसके साथ हो गया आलू के साथ हो गया। सॉरी कुछ मटर बोला गया है, एक मिनट, कुछ मटर आलू बोला गया है तो मटर के साथ ही रिलेशन होगा। मटर का कुछ हिस्सा क्या हो गया आलू हो गया। ठीक है, फिर क्या बोला गया है सभी आलू फल हैं, तो आलू का सारा हिस्सा क्या हमने बना दिया फल बना दिया। अब पहला कंक्लूजन क्या कह रहा है कि कुछ टमाटर आलू हैं। अब टमाटर का कुछ हिस्सा आलू में दिख रहा है, आपको कहोगे नहीं सर टमाटर का कुछ हिस्सा आलू में नहीं दिख रहा है, मतलब ये गलत हो गया। अगला बोला गया कुछ फल आलू है, तो फल और आलू के बीच में सम का रिलेशन है, आप कहोगे जब ऑल है तो सम तो होगा ही होगा, जब पूरा का पूरा हिस्सा है तो कुछ तो होगा ही, आप कहोगे सर ये सही है। अगला बोला गया कुछ मटर फल है, तो मटर का कुछ हिस्सा फल के अंदर दिख रहा है, आप कहोगे हाँ सर मटर और फल के बीच में भी सम का रिलेशन दिख रहा है। तो सेकेंड और थर्ड जो है आपका सही हो रहा है, only conclusion second and third follow, यानी कि third will be the right answer. जिस किसी का भी आंसर तीसरा आया है उसका आंसर बिल्कुल क्या है सही है। ठीक है, बहुत बढ़िया, गुड। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर जरा फटाफट से बताइए क्या होगा यहाँ पे। ए एट the rate B का अर्थ है ए बी का पति है, ए एंड बी का अर्थ है ए बी का पिता है, ए हैश बी का अर्थ है ए बी का पुत्र है। तो उस कंडीशन के अकॉर्डिंग एक इक्वेशन दिया गया है K hash L and M at the rate N hash P, तो पी के से किस प्रकार संबंधित है, पी का रिश्ता पूछा गया है के के सापेक्ष। अब क्या करते हैं भाई ऐसे क्वेश्चन में, आइए देखिए यहाँ पे इक्वेशन क्या है तो आपको हो गया sir K hash L and M at the rate N hash P दे रखा है, ठीक है। अब जरा गौर से देखिए, एट द रेट का मतलब क्या है, पति है, मतलब हस्बैंड हो गया एट द रेट की जगह पे। एंड का अर्थ क्या है, पिता है, तो यहां पर क्या हो गया, फादर हो गया। हैश का अर्थ क्या है, तो पुत्र है, तो यहां पर सन हो गया, ठीक है। यही तीन रिलेशन दिया गया, तो यहां पर भी क्या हो जाएगा, सन। किसका रिश्ता पूछा गया है, पी, तो पी के से किस प्रकार संबंधित है, पी का रिश्ता पूछा गया है के के सापेक्ष, है ना। तो आप गौर से देखिए यहां पर रिश्ता क्या बन रहा है, एन जो है वो पी का क्या है, पुत्र है, तो पी का पुत्र हमने यहां पर एन बना दिया। फिर उसके बाद एम एन का पति है, तो एम यहां पर पति हो गया, मतलब एन का जेंडर माइनस हो गया। अब उसके बाद क्या बोला गया, एल एफ का फादर है, सॉरी हाँ एल एम का फादर है, तो एल जो है वो एम का क्या हो गया, आपका पिता हो गया, ठीक है। और फिर बोला गया हैश का मतलब क्या हो गया, के एल का पुत्र है, सॉरी यहां एल हो जाएगा, और के को क्या हो गया, आपका एल का पुत्र हो गया। अब यहां पर कुछ ऐसा रिलेशन बन रहा है, एक बार फिर से देख लीजिए, K hash L at the rate M at the rate and M at the rate N और हैश पी दिया गया था। हैश का रिश्ता क्या दिया गया था, पुत्र, ठीक है। एट the rate का रिश्ता क्या दिया गया था, पति, हस्बैंड। और उसके बाद एंड का रिश्ता क्या था, तो आपको हो गया सर एंड का रिश्ता था यहाँ पर पिता, और फिर इसके बाद यहाँ पर क्या हो गया, हैश का आपका पुत्र हो गया, ठीक है। तो इसका ये पुत्र हो गया, एन एम पी का पुत्र हो गया, पुत्र की ये क्या हो गया, पति हो गया, पति का ये क्या हो गया, पिता, और पिता का ये क्या हो गया, पुत्र। अब क्वेश्चन में क्या बोला गया है कि पी के से किस प्रकार संबंधित है, तो पी का रिश्ता पूछा गया किसके सापेक्ष, के के सापेक्ष, है ना। तो पी जो है वो के का रिश्ता तो कुछ बता ही नहीं सकते यहां पे जी। इंग्लिश में क्या लिखा गया है, how is P related to K, और इसमें चिन्ह वही है क्या, K hash K hash L and M at the rate N hash P. पहला वाला क्या दे रखा था, ए एट द रेट बी यानी कि हस्बैंड था, एट द रेट के जगह पे हस्बैंड हो गया, ठीक है, पति। दूसरा क्या बोला गया था, ए एंड बी का मतलब क्या दे रखा है, फादर, ठीक है। और फिर ए हैश बी का मतलब क्या दे रखा है, सन। हाँ, इसमें से तो कोई आंसर नहीं होगा क्योंकि पी का जेंडर क्लियर है नहीं और पी के ही बारे में पूछा गया, पी के से किस प्रकार संबंधित है। इसका आंसर हो जाएगा सी एन डी, ध्यान रखिएगा। इसमें से कोई आंसर नहीं होगा, कैन नॉट डिटरमाइन, निर्धारित नहीं किया जा सकता। डी कैसे होगा बताइए, यहां पर जस्टिफाई नहीं कर सकते, क्यों? क्योंकि जिसके बारे में पूछा गया उसका जेंडर हमको यहां पर पता नहीं है, पहली बात ये, और जेंडर नहीं पता होगा तो उसके बारे में हम बता भी नहीं सकते। तो अब यहां पर एक ऑप्शन पिता है, एक ऑप्शन बेटा है, फिर उसका बाद क्या है आपका पुत्र का पुत्र है और पुत्र का पुत्र का पुत्र है, तो ये कोई भी नहीं होगा। क्वेश्चन में थोड़ी सी प्रॉब्लम है, इसको छोड़ दीजिए, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन को जरा गौर से देखिए क्या लिखा गया यहाँ पे। बोला गया यहाँ पर माइनस और डिवाइड को आपस में अगर चेंज कर दिया जाए इस इक्वेशन में तो इसकी वैल्यू क्या होगी, आपसे पूछा गया, ठीक है। जल्दी करिए, किसको चेंज करने के लिए बोला गया, माइनस और डिवाइड को आपस में अगर चेंज कर दिया जाए तो इसमें से कौन सा इक्वेशन बैलेंस हो जाएगा, ये आपसे पूछा गया है। तो अब ये तरीका यहां पर आप यूज कर सकते हो, डिवाइड वाला जो कॉन्सेप्ट हमने कहा था एक बार चेक कर सकते हो जरूर। यहाँ पे रिलेशन वाला ना समझ में आता है तो इसके लिए आपको टॉपिक पढ़ना पड़ेगा, है ना। टॉपिक को एकदम डेप्थ में क्लियर करना होगा और इसके लिए पेड बैच में प्रॉपर तरीके से इस चीज़ को पढ़ाया जाएगा, इस चीज़ को ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो माइनस के जगह पर क्या हो जाएगा आपका डिवाइड, और डिवाइड के जगह पर क्या हो जाएगा माइनस। अब इसको कैलकुलेट करिए कितना हो रहा है, तो आठ को चार से डिवाइड करेंगे कितना हो जाएगा दो, और बीस का दो गुना करेंगे तो कितना हो जाएगा चालीस, माइनस कितना हो जाएगा इधर दो और प्लस सात, तो चालीस सात सैंतालीस माइनस दो करेंगे तो पैंतालीस हो जाएगा। तो ये आपका क्या हो गया गलत है, और आपसे यही पूछा गया कौन सा सही नहीं है, तो यही आपका आंसर भी हो जाएगा, इस चीज़ को ध्यान रखिएगा। पहला ही गलत दिख रहा है यहाँ पे। एक बार और ट्राई कर लेते हैं आगे। <clears throat> किसको चेंज करना है, माइनस को डिवाइड के साथ, तो यहाँ पर माइनस हो जाएगा और यहाँ पर आपका डिवाइड हो जाएगा। तो पैंतीस को पाँच से डिवाइड करेंगे तो सात हो जाएगा, और प्लस इधर कितना हो गया आपका आठ, माइनस चार में तीन का गुना करेंगे तो चार तिया कितना हो जाएगा बारह, तो आठ सात कितना हो जाएगा पंद्रह में से अगर हम बारह माइनस करेंगे तो कितना बच जाएगा तीन। तो ये तो आपका सही हो रहा है, और आपको गलत पूछा गया था कौन सा गलत होगा, इसको भी चेक कर लीजिए। अगर डिवाइड कर दें यहाँ पे और यहाँ पर हम माइनस कर दें तो इक्वेशन क्या बन रहा है आपका दस प्लस आठ गुने छः अपॉन फोर माइनस टू, तो चार से कट करेंगे दो हो गया, छः दूना बारह, यानी दस प्लस बारह माइनस दो कितना हो जाएगा आपका बीस हो रहा है। आप कहोगे हाँ सर बीस यहाँ पर भी मैच कर रहा है, ये भी आपका सही हो रहा है। और इसको एक बार चेक करिए, डिवाइड के जगह माइनस और माइनस के जगह पर डिवाइड करेंगे तो चार से डिवाइड करेंगे तो तीन हो जाएगा, प्लस ग्यारह में तीन का गुना करेंगे तो ग्यारह तीन तैंतीस और माइनस कितना हो गया आठ, तैंतीस तीन कितना हो जाएगा छत्तीस हो जाएगा, छत्तीस में से अगर आठ माइनस करेंगे तो अट्ठाईस हो जाएगा, जो बिल्कुल क्या कर रहा है मैच कर रहा है। तो ये भी आपका सही है। जो गलत है वो कौन सा गलत है पहला, और उसी के बारे में पूछा गया है, यानी कि A will be the right answer. जिस किसी का भी आंसर यहां पर ए आया है उसका आंसर बिल्कुल क्या है सही है। इस क्वेश्चन का आंसर जरा फटाफट से बताइए। बोला गया जिस प्रकार से पहली पंक्ति में रिलेशन दे रखा है उसी प्रकार से दूसरी का रिलेशन है, उसी प्रकार से तीसरे का रिलेशन आपसे पूछा गया है कि क्या बन पाएगा, फटाफट से इसका आंसर बताइए।
ठीक है, जल्दी करिए। यहां पर सबसे बड़ी संख्या 27 दिख रही है, ठीक है, सबसे बड़ी संख्या क्या दिख रही है, 27। तो 27 को अगर हमें फाइंड करना हो यहाँ पे तो कैसे फाइंड कर सकते हैं? तो पहली बात तो ये कि 18 में 9 जोड़ देंगे तो 9 8 17 2, यानी 18 और 9 को जोड़ने पर ही हमारा 27 बन जा रहा है। इसको जोड़िए जरा, 40 और 36 को जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा, 76 हो जाएगा, नहीं मैच कर रहा है। और कैसे 27 ला सकते हैं? स्क्वायर क्यूब की तो कोई जरूरत ही नहीं पड़ेगी, 3 का स्क्वायर और 3 का क्यूब, लेकिन ये स्क्वायर क्यूब कुछ भी नहीं है, 18 ये भी नहीं हो रहा है। अगर हम 27 में से 18 माइनस करेंगे तो कितना हो जाएगा, 9 हो जाएगा। आप कहोगे हाँ। एक और काम हो सकता है, देखिए 9 में अगर 5 का गुना कर दें तो 9 पचे कितना हो जाएगा, 45, और इसमें से अगर हम 18 माइनस करेंगे तो 15 में से अगर 8 माइनस करेंगे तो कितना हो जाएगा, 45 माइनस अठारह का अठारह करें, 15 में से 8 माइनस करेंगे तो 7 होगा, आपको हो गए हाँ। इधर को 3 बच गया, 3 में से 1 माइनस करेंगे 2 हो जाएगा, 27 बन रहा है, आपको हो गए हाँ सर। मतलब दूसरी संख्या में 5 का गुना करके और 18 माइनस करने पर यह संख्या मिल रही है। तो वैसे अगर 36 में 5 का गुना करें तो कितना हो जाएगा, तो आपको होगा sir 36 multiple 5 is equal to हो जाएगा पाँच छः का तीस, जीरो तीन और पाँच तिया पंद्रह और तीन कितना हो गया अठारह, एक सौ अस्सी माइनस अगर हम 40 कर दें तो कितना हो जाएगा, 140 हो रहा है क्या, आपको हो गया हाँ सर मैच कर रहा है। मतलब कहानी क्लियर हो गई कि 13 का 5 गुना करके 40 माइनस कर दीजिए, अगली संख्या मिल जाएगी। तो 13 का 5 गुना करेंगे तो कितना हो जाएगा, तेरह पच्चे पैंसठ हो जाएगा, और पैंसठ में से अगर हम 40 माइनस करेंगे तो कितना हो जाएगा दोस्त, आपको हो गया सर यहाँ पर 25 हो जाएगा, 25। तो 25 कौन से ऑप्शन में दिख रहा है आपको, हो गया sir third will be the right answer. जिस किसी का भी आंसर तीसरा आया है, थर्ड आया है, 25 आया है, उसका आंसर बिल्कुल क्या है, सही है। 45 नहीं होगा, 25 होगा। गौर से फरमाइए, गौर देखिए, गौर से देखिए, यहाँ पे पैंसठ में से 40 अगर माइनस करोगे तो 25 ही तो बचेगा। चलिए इसका आंसर जरा फटाफट से बताइए। 29, 33, उसके बाद पूछा गया अगली कौन सी संख्या देखने को मिलेगी, then उसके बिहाफ पे 113 और 369 दे रखा है, इनके बीच में क्या क्रम चल रहा है फटाफट से फाइंड करिए, जल्दी करिए, क्या रिलेशन बन रहा है फटाफट से बताइए इसका आंसर, जल्दी करिए। सबसे पहले हम इसके बीच का एक बार डिफरेंस देख लेते हैं ना। डिफरेंस कितना आ रहा है, 29 और 33 के बीच का डिफरेंस कितना हो जाएगा, 30 और 4 का डिफरेंस हो गया है ना। और यहां इसके बीच का डिफरेंस कितना आ रहा है भाई, तो यहां पर 9 में से 3 माइनस करेंगे यहां पे तो कितना हो जाएगा 6, और फिर इधर कितना बच गया आपका, 6 में से 1 माइनस करेंगे तो पाँच और इधर तीन में से एक माइनस करेंगे दो, दो सौ छप्पन हो रहा है, है ना। तो अभी इसके बीच का दो अंतर होना चाहिए। क्या कहानी बन रही जरा गौर से देखिए। ये तो आपके दो के पावर दो का मान दिख रहा है, है ना, ठीक है। और दो सौ छप्पन कैसे ला सकते हैं? छः छः का छत्तीस, छत्तीस छः का दो सौ छप्पन होता है क्या आपको? हो गए हाँ। दो के पावर दो अगर चार के पावर दो करें यहाँ पे और फिर यहाँ पर आठ के पावर दो करें तो सोलह के पावर दो करने पर कहानी बनेगी। सोलह का स्क्वायर कितना होता है? सिक्सटीन, दो सौ छप्पन ही तो होता है ना। हाँ बिल्कुल। तो अब देखो यहाँ पर दो का स्क्वायर जोड़े तो तैंतीस हो गया, चार का स्क्वायर जोड़ेंगे तो चार चौके सोलह होता है, है ना। चार का सोलह जोड़ेंगे तो छः और तीन कितना हो जाएगा, नौ और तीन और एक कितना हो जाएगा, चार, उनचास दिख रहा है क्या आपको? हो गया हाँ सर, फोर्टी नाइन यानी कि fourth will be the right answer. मेरे क्लास में बहुत बफरिंग होता है, ऐसा क्यों भाई? ऐसा कुछ दिक्कत नहीं, नेटवर्क प्रॉब्लम होगी आपके एरिया में, वरना यहाँ अगर कोई भी बफरिंग होता तो वो पता चल जाता, तुरंत एरर आ जाता है, दिख जाता है वो। ऐसा तो कुछ शो नहीं हो रहा हमारे यहाँ, ठीक है। तो यहाँ पर रिलेशन देखिए क्या हो रहा है, इसके बीच का डिफरेंस चार मिला था जो दो का स्क्वायर और दो सौ छप्पन मिला जाए तो सोलह का स्क्वायर हो गया, ठीक है। तो सोलह का स्क्वायर दो का स्क्वायर कैसे क्रम मिल सकता है? अभी इसके बीच में दो गैपिंग होनी चाहिए, तो दो के बाद चार का स्क्वायर और आठ का स्क्वायर कर दें तो सोलह का स्क्वायर का ये क्रम बन जाएगा। और इसके हिसाब से सोलह जो है अगर तैंतीस में जोड़े तो उनचास हो जाएगा, उनचास ऑप्शन नंबर डी में दिख रहा है। आंसर बिल्कुल क्या हो जाएगा आपका, सही हो जाएगा। तो इस तरीके से आज के पच्चीस क्वेश्चन कंप्लीट हुए। एक बार फटाफट से अपना स्कोर बता दीजिए कि आपके ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन में कितने स्कोर आए हैं आज। ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन में आपके आज स्कोर कितने आए हैं। डेली बेसिस पे आपको एक प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन सॉल्व कराया जा रहा है, पच्चीस पच्चीस क्वेश्चन आपके सॉल्व कराए जा रहे हैं। अब आपका दायित्व तो ये बनता है कि आप बेहतर तरीके से क्वेश्चन को समझें, जिस क्वेश्चन को प्रॉब्लम होती है या एक बार में नहीं आता उसको नोट डाउन करते जाएं, ठीक है। आज बहुत गलत हुआ है, कोई बात नहीं। पेपर का लेवल भी तो अच्छा चल रहा है ना, पेपर का लेवल अच्छा है, बहुत अच्छे लेवल का पेपर आपको दिया जा रहा है, ठीक है। चलिए तो आज के लिए बस इतना ही, बहुत बहुत धन्यवाद। मुलाकात होगी आप सभी से अगले क्लास में, तब तक के लिए थैंक यू सो मच.